वेल्कुटू माय चैनल के अपे याल सुब्लो तो अब भी जैसा कि मैंने बताया था कि हमारे यह एक और पूजा होने वाली है ट्रेडिशनल पूजा हमारे यूपी की तो यह जो पूजा है ना इसका नाम थोड़ा अजीब है तो इसका नाम है चटपट माता तो चटपट मा मतलब वह जाता है कि ऐसा मतलब हमारे गाउ में बोलते हैं कि यह जो माता जी होती है इंसे को भी विश्च मांगो तो यह चटपट मतलब बहुत फास्ट पूरा कर देती है इसलिका नाम चटपट माता है तो उन्हीं की पूजा होगी आज तो इसमें पहले वाली पूजा मे कि मेरड वोमेन होती हैं सादि शुदह वही होती है और इनमें पूजा वगेरा किये जाता है तो ऐसे ही होती है फिर वो जो मिठाई बनाई जाती है वो मिठाई जो लेडीज होती है वो मिलके खाती है भगवान को प्रशाद चढ़ा के तो यह होती है यह पूजा हमारे गाओ की ट्रडिशनल पूजा है यह भी सिर्भ यूपी में ही होती है और मैंने सोच को आप लोग को ये वाली भी फूजह दिखा देती हूँ मैं तो सलिए अभी मैं दिखाती हूं कि ये वाली फूजा भी कैसे होती है और मैं ready हो गई हूं मैंने यह शाडी पहनी है और चूंकि मैं पूजा बगेरा में साड़ी पहनती हूं मुझे अच्छा भी लगता है और इसलिए मैं टैयार हो गई हूं अभी बैक कैमिर से दिखाती हूं मेरा पूरा गेट अप और बाबू अभी सो रहा है उसे मैंने सुला दिया है क्योंकि फिर पूजा करने नहीं पूजा की तयारिया है और यहां पर पूजा की तयारिया हो रही है और सब लोग आ भी गई है तो अब पूजा स्टार्ट होने वाले हैं हमारे यहां कोई भी पूजा होती है इसमें सबसे पहता है पहले आलता जरूर लगाते हैं जैसे पहले भी बता चुगी है आप लोगों को तो बस वही आलता लगा रही हूं मैं यहां पर बैट के क्योंकि बहुत शुब होता है आलता हमारे यहां बहुत शुब माना जाता है तो बस वही लगा रही हूं मैं तो यहां पर पूजा और ये भगवान को बना दिया गया से से करके सिंदूर से बिनी की पूजा में पूजा वह तो पूजा स्टार्ट हो गई है और सब बैठ गया है एक लेडी कम है इसलिए हम लोग बैठ के उनका वेट कर रहे हैं तो बस अब हो गई है पूजा शुरू सब लोग साथो लेडिज आ गई है और इसमें देखिए प्रसाद पत्ते में रखा गया है तो यह वाली पूजा ना इसलिए अनोखी है क्योंकि इसका प्रसाद जो है महुआ का पत्ता है उसी के पत्ते में रखा गया है और उसी के पत्ते से ही हमें प्रसाद लेना है तो यहां पर ममी ने पूजा स्टार्ट कर दी और प्रसाद भी लग गया है और अभी देखिएगा कि हम लोग प्रसाद कैसे खाएंगे बहुत एकदम डिफरेंट पूजा है तो वस देखते रहें कर दो के जाय कार मुदकर मां चाहते हैं कर दो रहें। कर दो कर दो कर दो कर दो तो पूजा होनी के बाद इस पूजा में कथा कही जाती है तो एक भाबी है वो कथा सुना रही है और हम लोग सुन रहे हैं तो यह देखिए इस पूजा में पुरसाद को ऐसे खाया जाता है खड़े होके पत्ते को हाथ में लेके डारेक्ट मुह से खाना है हाथ नहीं टच करना है कि हाथ से उठाके खाना है तो यही अनोखा रिवाज है इस पूजा में और खाने के बाद वो जो पत्ता है वो जो पूजा करता है इसे मम्मी कर रही थी तो उनके आचल में दे दिया जाता है तो बस वही दे रहे हैं हम लोग पूरी करो मैं के में मांगू सोनायो चांदी तो तुरे में बरा बरी आज का मैं ना पूरी करो मैं या मांगू मैं अचरा पसाज का मैं ना पूरी करो तो फाइनली पूजा करें गोई है देखा आप लोग ने कैसी होती है कूजा तो यह वाली पूजा ना चैट पट्ट माई वाली पूजा ऐसे ही होती है और यह को आगया है बाबी आगया है मेरा जैसे जैसे पूजा कतम हुई वैसे ही उठा, बड़ा समझदार बेटा है मेरा, जैसे पूजा कतम ही वैसे ही उठा है, और यह देखे खेल रहा है मेरी गोज मेरा, अभी हम लोग जा रहे हैं क्योंकि यह वाली पूजा में कुछ खाया पिय नहीं जाते हैं, मैंने दो बिंदी लग आधे हूं मैं खाना वाना खाके चुकि अंदर ठंड लग रही थी और बहुत तेज़ भूप है, सीधे मूँ पे लग रही है लेकिन अच्छा रगता है दूट में बैड़ना, और हावा बहुत तेज चल रही है, तो अथ ठंडा मौसम भी है आज यहां का, और अभी मैं सो मैं आपको दिखाऊंगी, हमारे खेत में धेर सारी मटर की पलियां लगी है, और गेवू का भी खेत है, और अलू अगयरा का भी है, तो गाइस यह देखे मेरे छट से व्यू कितना खूबसूरत है रहा, ग्रीन भी, ग्रीन भी चार तरफ तो चलिए, यह वाला ब्लॉग य लगी है और अप्सक्राइब के शिए है को लिए खेवू है